नहीं चाहिए नंद वाला ससुराल। कहते हैं हर घर में सबकी बराबर बात मानी जाए तो घर अच्छे से चलता है, लेकिन क्या हो जब एक घर में सिर्फ नंद अपनी चलाए। चलिए देखते हैं। ऐसे ही माही आज घर में चाप की सब्जी बनाती है, तभी वहां रिंकी आती है और उसको चाप बनाता देख लेती है।
भाभी ये क्या, आप चिकन बना रही हो? अगर मम्मी को पता चल गया ना कि आप इस घर में चिकन बना रही हो तो आपकी खैर नहीं। ननद जी, लगता है आपकी आंखों में ना काला पानी हो गया है, तभी तो आपको चिकन और सोयाबीन चाप में फर्क नहीं दिखाई दे रहा। भाभी ये कोई सोयाबीन चाप नहीं बल्कि चिकन है। यहीं रुकिए, मैं भी माँ से बात करके आती हूँ।
इतना बोलकर रिंकी वहाँ से चली जाती है और अपनी माँ पुष्पा से जाकर उसके कान भरने लगती है।
माँ आपको पता भी है आपके पीठ पीछे इस घर में क्या बन रहा है?
अरे नहीं बेटा, बताओ तो क्या बन रहा है? मुझे तो बहू ने बताया था कि आज कुछ अलग सब्जी बना रही है।
अरे कोई अलग सब्जी नहीं बना रही वो, बल्कि हमारे धर्म को भ्रष्ट कर रही है। आज तक इस घर में चिकन नहीं बना है, लेकिन वो महारानी इस घर में चिकन बना रही है, चिकन।
अरे ये क्या बकवास कर रही हो रिंकी तुम? इस घर में चिकन नहीं, नहीं वो इस घर में चिकन नहीं बना सकती। अरे उसे भी अच्छे से पता है इस घर में चिकन कोई नहीं खाता।
अरे माँ इस घर में कोई नहीं खाता, लेकिन वो तो खाती है ना।
अरे तुम कहना क्या चाहती हो कि माही घर में चिकन बना रही है?
और नहीं तो क्या, अगर आपको मेरी बातों पर विश्वास नहीं है तो चलकर खुद किचन में देख लीजिए। कानों सुनी ना सही, लेकिन आंखों देखी तो विश्वास हो ही जाएगा ना आपको।
रिंकी की बात सुनकर पुष्पा किचन में जाती है, जहां वो चाप को फ्राई होता देख अपनी बहू से कहती है, माही ये क्या बना रही हो तुम?
अरे क्या बना रही हूँ, चाप की सब्जी बना रही हूँ और क्या मम्मी जी। और वैसे भी मैंने आपको बताया तो था आज मैं कुछ अलग बनाऊंगी।
हाँ तुमने कहा था कि तुम कुछ अलग बनाओगी, लेकिन तुम चिकन बनाओगी ये मुझे नहीं पता था।
चिकन? चिकन कौन बना रहा है मम्मी जी? और आपको ये बात किसने कही कि मैं इस घर में चिकन बना रही हूँ? मुझे बहुत अच्छे से पता है कि इस घर में कोई भी चिकन नहीं खाता, तो मैं इस घर में चिकन क्यों बनाऊंगी?
वो रिंकी ने बताया कि तुम इस घर में चिकन बना रही हो।
अच्छा तो ये बात है मम्मी जी, मैं चाप की सब्जी बना रही हूँ और ये सोयाबीन चाप है, सोयाबीन।
बस सोयाबीन चाप दिखता चिकन की तरह होता है, पर वो चिकन नहीं होता, वो प्योर वेज होता है। अगर आपको मेरी बात पर विश्वास नहीं होता ना तो आप गूगल करके देख सकती हैं, या फिर आप अपने बेटे राज को फोन करके पूछ सकती हैं। माही की ऐसी बातें सुनकर पुष्पा रिंकी को बुलाती है और उसके ऊपर गुस्सा करने लगती है।
अरे रिंकी, ये क्या बेहुदी है? जब तुम्हें पता ही नहीं है कि चाप सोयाबीन की होती है तो तुमने मुझसे ये क्यों कहा कि तुम्हारी भाभी चिकन बना रही है?
वो माँ, मैंने सही से देखा नहीं था, हो सकता है मेरे सही से ना देखने पर मुझे कोई गलतफहमी हो गई हो। रहने दीजिए ना मम्मी जी, नंद जी से तो हमेशा गलती होती ही रहती है, इसलिए ना मुझे तो आदत हो गई है और यही वजह है कि मैं नंद जी की बात का बुरा नहीं मानती। आप डाइनिंग टेबल पर इंतजार कीजिए, मैं भी थोड़ी देर में खाना लाती हूँ। माही की बात सुनकर रिंकी और पुष्पा दोनों ही डाइनिंग टेबल पर चली जाती हैं और कुछ देर बाद माही अपनी सास और नंद के लिए खाना लगाती है। खाना खाने के बाद सब लोग अपने अपने कमरे में चले जाते हैं। देर रात राज घर आता है। राज को देख माही उसके लिए खाना लगाती है और कुछ देर बाद वो कहती है, राज जी हमारा टीवी ना बहुत पुराना हो चुका है, कभी कभी तो हमारा टीवी चलते चलते बंद हो जाता है, क्यों ना हम एक अच्छा डिजिटल टीवी ले लें।
माही, तुम बोल तो बिल्कुल सही रही हो, लेकिन अभी मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं टीवी खरीदूं या रिंकी की शादी की सोचूं, क्योंकि तुम जानती हो ना उसकी शादी में भी हमें दहेज देना होगा।
आपकी बात तो बिल्कुल ठीक है राज जी, लेकिन हम कब तक अपने घर का पुराना टीवी बार बार ठीक करवा कर देखते रहेंगे? एक तो हमारे घर में वो छोटा सा टीवी है, ऊपर से मम्मी जी की आंखों पर चश्मा भी लगा हुआ है।
हाँ, तुम्हारी बात सही है, पर तुम ये भी तो सोचो ना कि रिंकी शादी लायक हो गई है, हमें उसकी शादी करनी है। वैसे मैंने रिंकी के लिए एक रिश्ता देखा है, माँ से कल ही इस बारे में बात करूँगा।
माही और राज आपस में बातें कर रहे थे और उनकी आपस की ये बातें दूर खड़ी रिंकी सुन रही थी। अच्छा, तो मुझे इस घर से निकालने की बात की जा रही है। कोई बात नहीं भैया, माँ से शादी के बारे में बात करें उससे पहले ही मैं माँ के कान भर दूंगी। इतना बोलकर रिंकी अपनी माँ पुष्पा के पास चली जाती है और एक बार फिर अपनी माँ के कान भरने लगती है। माँ, आपको पता भी है आपकी बहू आपके बेटे के कान भर रही है।
अरे क्या बकवास करती रहती है रिंकी तू, मुझे तो अब तेरी बातों पर विश्वास ही नहीं होता।
अरे भला बहू राज के कान क्यों भरेगी? राज मेरा इकलौता बेटा है और वो इस घर की इकलौती बहू, तो उसे कान भरने की क्या जरूरत है?
अरे माँ, अभी भैया इकलौते नहीं हैं, अभी मैं हूँ इस घर में, इसलिए भैया का मुझ पर भी ध्यान जाता है। और अगर आपको मेरी बात पर विश्वास नहीं हो रहा ना, तो आप खुद ही भैया से पूछ लेना कि भाभी इस घर में नया टीवी लाने की बात कर रही थी या नहीं। भाभी इस पुराने टीवी को बेचकर नया टीवी लाना चाहती है, और वो भी डिजिटल। उस दिन के बाद पुष्पा रिंकी की बात पर विश्वास नहीं करती और वो उसे उसके कमरे में जाने को बोल देती है। अगले दिन राज अपनी माँ से रिंकी की शादी की बात करता है।
माँ, मैं आपसे कुछ ज़रूरी बात करने आया हूँ।
हाँ हाँ बेटा बताओ, क्या बात है?
माँ, अब रिंकी बड़ी हो गई है, समय के साथ उसकी उम्र बढ़ती जा रही है, इसलिए मैंने उसके लिए एक बहुत ही अच्छे घर का रिश्ता देखा है। जैसे अपना छोटा सा घर है ना, वैसे ही वो घर अभी है। एक भाई दो बहन, पर लड़का बहुत अच्छा है, अच्छा कमाता भी है। एक बार आप देख लो, फिर मैं बात करता हूँ।
अरे बेटा मेरे देखने से क्या होगा, रहना और पसंद करना तो रिंकी के ऊपर है ना। अब वो इस रिश्ते के लिए हाँ कर दे तभी तो शादी होगी ना।
तो ये फोटो आप भी देख लो और रिंकी को भी दिखा दो। लड़का बहुत अच्छा है माँ, कमाता भी बहुत अच्छा है, अच्छी फैमिली है, और मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि रिंकी इस लड़के के लिए मना नहीं करेगी।
पुष्पा अब लड़के की फोटो देखती है। पुष्पा को रिंकी के लिए वो लड़का पसंद आ जाता है, लेकिन जब पुष्पा वो फोटो लेकर रिंकी के पास जाती है और उस लड़के का बायोडाटा उसे बताती है तो वो, माँ लड़का अच्छा है, अच्छा कमाता भी है, मुझे लड़का भी पसंद है, लेकिन मैं इस घर में शादी नहीं करूंगी। क्यों नंशी, आप उस लड़के से शादी क्यों नहीं करना चाहती? क्योंकि इसकी दो दो बहनें हैं। आप समझ नहीं रही हैं भाभी, दो दो नंद, मैं नंद वंद को नहीं झेल सकती और मैं उस घर में ही जाऊंगी जिस घर में एक लौता लड़का होगा। रिंकी, पांचों उंगली एक बराबर नहीं होती, और क्या हुआ अगर उसकी दो बहनें हैं, अरे आज है कल नहीं होंगी। भाभी आपको पता नहीं है नंद कितनी तेज होती हैं। सास बहू के बीच जितनी भी बहस होती है ना, उन सब के बीच नंद का ही किया कराया होता है।
इसका मतलब ये हुआ कि मेरे और माही के बीच में जितनी भी लड़ाइयाँ होती हैं उन सब की आग तू ही लगाती होगी।
अरे माँ, मैं ऐसी नहीं हूँ, मुझे क्या मिलेगा अपने ही घर में आग लगाकर। हाँ तो लड़के की बहन भी ऐसी नहीं होने वाली। देखो संडे को लड़के वाले आ रहे हैं, इसलिए तुम रेडी रहना। और ये बात मैं खुद से नहीं बोल रही, तुम्हारे भैया बोल कर गए हैं। माही की बात सुनकर रिंकी अपना मुंह बनाकर वहां से चली जाती है।
शाम को माही राज से कहती है, राज जी मैं कह रही थी कि अब तो रिंकी का भी रिश्ता पक्का हो जा रहा है, तो उसकी शादी के लिए हमें सामान लेना होगा, तो क्यों ना हम अपने घर के लिए भी टीवी ले लें। कल को मेहमान आएंगे तो उनके सामने एक छोटा सा टीवी अच्छा थोड़ी ना लगेगा। माही की बात सुनकर राज उसकी बात से सहमत हो जाता है और अगले ही दिन वो एक बड़ा और महंगा टीवी लेकर आ जाता है। अपने घर में इतना बड़ा और महंगा टीवी देखकर रिंकी एक बार फिर अपनी माँ के कान में बुदबुदाने लगती है, देखा माँ, क्या कहा था मैंने आपसे, कहा था ना भाभी भैया को टीवी लेने के लिए फोर्स कर रही हैं, और देखा कितना बड़ा और कितना महंगा टीवी लेकर आ गई भैया। भाभी तो जरा भी नहीं सोचती कि भैया के ऊपर कितना प्रेशर है और कल को मेरी शादी होगी तो उसमें भी तो खर्चा होगा ना, लेकिन नहीं, उन्हें तो अपनी ख्वाहिशें पूरी करनी है और अगर भैया टीवी नहीं लाते तो क्या बिगड़ जाता। रिंकी की बात सुनकर पुष्पा को गुस्सा आता है और वो गुस्से में राज से कहती है, अरे राज, इतना महंगा टीवी तू क्यों लेकर आ गया और किसे दिखाने के लिए तू इतना महंगा टीवी लेकर आ गया है? मम्मी जी, आप राज जी पर इतना गुस्सा क्यों कर रही हैं? और वैसे भी ये टीवी मैंने मंगवाया है राज जी से, क्योंकि अपना टीवी बेकार भी हो गया है और छोटा भी है। इस संडे जब लड़की वाले हमारे रिंकू को देखने आएंगे तो अजीब नहीं लगेगा उन्हें इस छोटे से टीवी के सामने बैठने में? बहू, हमारी जितनी चादर होती है ना, हमें उतने ही पैर फैलाने चाहिए। और तू ये कैसे भूल गई कि कल को रिंकी की शादी होगी, उसमें हमें दहेज भी देना होगा। अगर तू इसी तरह मेरे बेटे पर हर चीज के लिए प्रेशर बनाती रहेगी तो हम रिंकी की शादी कैसे करेंगे? अपनी सास की ऐसी बातें सुनकर माही के दिल को बहुत ठेस पहुंचती है और वो न चाहते हुए भी बोल पड़ती है, मम्मी जी माफ करना, पर मैं आज पहली बार आपको जवाब दे रही हूँ। ये जो टीवी आप देख रही हैं ना, हाँ मैंने मंगवाया है राज जी को कहकर, उनके पैसों से मंगवाया है। लेकिन आप जो बार बार ये कह रही हैं ना कि रिंकी की शादी, रिंकी की शादी, तो मैं आपको बता देती हूँ कि रिंकी की शादी के लिए मैं अपनी एफडी तुड़वा रही हूँ। और ये जो टीवी मैंने मंगवाया है ना, वो अपने शो ऑफ के लिए नहीं बल्कि इस घर की शोभा को बढ़ाने के लिए मंगवाया है। और हमारे पास इतना बड़ा घर है लेकिन एक टीवी नहीं। अगर मैंने एक टीवी मंगवा लिया तो कौन सा गुनाह कर दिया? माही के मुंह से ये सब जानकर पुष्पा और रिंकी को अपने कहे हुए शब्दों पर शर्मिंदगी महसूस होती है, जिसके बाद पुष्पा अपनी बहू से माफी मांगती है और रिंकी भी अपनी हरकतों के लिए अपनी भाभी से माफी मांगती है और चुपचाप शादी के लिए हाँ कर देती है। समय गुजरता है और गुजरते समय के साथ रिंकी की शादी हो जाती है, जहां उसकी एक नहीं दो दो ननद थी।
तो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी ये कहानी, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे वाले बेल आइकन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें। तो मिलती हूँ मैं आप सभी से फिर एक नई कहानी के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिए। बाय बाय दोस्तों।